वेल्कम बैक टू जागो लहार ब्रेक के बाद हाजिर हो चुके हैं जनाब और हमने आपके साथ डिसकास कर लिया कि आपकी सहर्थ के जो जो इशूज हैं आपने किस तरह से अगर ज्यादा गोश्ट खाया चाहिए इसको काम पुंचेट कैसे करना है सब जो कि तू लेकिन अगर आपने दिनों ने ओवरेटिंग की है तो उसके क्या नुकसानात हो सकते और ओवरेटिंग के बिसिकली नुकसानात हैं क्या उसके लिए मारे चाथ मौजूथ होंगे जनल प्रजिशन है डॉक्टर आतिव चौदरी उनको वेल्किम करेंगे वेलकिम तो डॉक्टर आत है हम यह समझते हैं कि अगर हम अगर बहुत ज्यादा खा लें तो उसका हमारी बाड़ी को फाइदा है यह वो सिकलोजिकल एफेक्ट है जिससे हम ओवरेटिंग की तरफ एज़ नेशन एज़साइटी हम माल होते हैं साथ इसकी कुछ और इसन भी होती है अगर आप सिरफ ए आप जनरल जो ओवरेटिंग की कुछ लोग वो शिकार होते हैं उसके बड़ी रिजन्स हो सकती है आदत होती है लोगों को अगर में वेल ने बैठे हो में है उनके उनके पास और कोई काम नहीं है स्वाई खाने के साथ कुछ लोग डिप्रेशन में होते हैं डिप्रेशन मे हम हासनी जाने जाने देना चाहते हैं किसी भी सुर्ण ठीक हो गया है अच्छा डॉक्टर आतिव मैं आपकी तरफ दोबारे भी आती हूं मैं जरा एक हमारे नमाइदे हैं सबी लसन जो सब्सक्राइब कहां मौजूद हैं ये भी हमें बताएं और इसके साथ मुझे अंदा मैं एक ताफून जदा अलाके में मौजूद हूँ इसका नाम जो है वो गुलिस्तान कॉलूनी है और धरमपूरे की यह जो है बॉंटरी है लेकिन यहां के लाके के अफ़ाल से कर सकते हैं कि यह तमाम तर जो कुड़े दान है इस वक्त मुकमल तोर पर फूल हो चुके में लेकिन को उठाने के लिए LWMC का जो मैकम है वो मशीनरी नहीं ला रहा है जितने भी यहां पर LWMC के अलकार हैं वो जगा जगा से कुड़ा करकट तो कठा कर लेते हैं इन में गोश्ट की तरह की जो घरों में इस्तमार की जाने वाली चीज़ें हैं एद के दिन गुजरें तमाम तर वह फुजला चीज़ें मौजूद हैं लेकिन अब तक जो है इन चीज़ों को नहीं उठाया गया यह जो आप दिवार देख रही है अर्मिला यह दिवार किसी घर की नहीं यह डिगरी कॉलिज है यहां पर बच्चे स्टूइंट्स जो हैं पढ़ते हैं साला साल यह इसा ही महाल रहता है यहां के लोग मकीन मौझूद है हमारे पास लाका मकीन इसे हम बात करते हैं उनसे पूछते हैं यह उठाय कि यह आता और कप कप यहां पर रेल्दर्वियम सी कहलता रहते हैं सर यह बताएं हर दिन घीत सुर्ट हाल रहती है इस सिर्फ पाजिन लुए कि आपके के लोगैं सरे इदर दुर्खास्तें भी दिया हरसे बात भी करी हैं लेकिन यहां तक जो भी इदर के हैं उनको भी दोला कि ये इसका कोई हल नकाल एं लेकिन कोई सुनव डिए अर्मिला कोई सुनवाई नहीं है, यहां पर खड़ा होना इतना मुश्किल है, हो सकता है, मेरी खौईश होगी कि यह जो बदबू है, आप लोगों के स्टूडियो में भी जा रही हो और जो यहां के हुकमरान हमारे हैं, जो बलजाती नुमाइंदे हैं, जो LWMC के हलकार हैं, जो कुर्बानी के बाद हम देखते हैं, शेर भर में क्लियर करने का दावा तो किया जा रहे हैं? यह मूँ तक भरे में चार ड्रम मौझूद हैं यहां पर, लेकिन चार ड्रम को खाली करना मकसद है कि खाली किया जाए, यहां पर फिनायल वगारा फेकी जाए, ताकि आलाके में ताफून ना हो, लाके में जो इसकी जो बदबू है, वो ना फैल सके, तमाम तर रहाइशी लोगों ने अपनी खिड़किया बंद की वी है, यह अगस्त का महीन है, हपस का महीन है, लोगों ने अपनी खिड़किया बंद कर ली है, ताकि बाहर की बदबूज है, उनके घरों में ना जा सके, बहुत मुश्किल है, डिग्री कॉलिज की दिवार के साथ, यह हमने देख की आप इमैजिन भी नहीं कर सकते हैं जो लोग वहां पर रह रहे हैं अगर सबी के लिए वहां पर खड़ा उना मुझकल है तो जो लोग वहां पर रह रहा है उनकी प्रॉबलम होगी और हमारी फॉइच है कि जो ताफून ये बद्बूत है ए जिसमें लोग रह रहे है वह ल इते अले trabalhar्सेशृ इन फैना इस आपिक इन कोई है वो पित्म जाधा पून हो जाते है बिमारी के हवाले है मुअ जाता कि यह आज कर लेते हैं कि हम आज के मरीच है जा दो कि आपने बित्स अंडाय वि कुछ निल के ले करेंगे और अपने को मुझबूर करेंगे के अपनी कप्रस्टी से ज्यादा वह काम करें तो क्या करेगाagog में करेंगा। आपनी कमेश्ट क से बड़ा साइज लेगा उसको हञाचन करने के लिए बाडी का ऐखेंच измен ताकि मैं उस खाने को हजम कर सकूँ उसका एफेक्ट जो दिल के पेशिंट्स है उसके दिल पे हो सकता है सब्सक्राइब जाते हैं साथ मोमन आप देखें के दो इस दो तीन दिन की ओवरीटिंग से जो डियबेटिक पेशिंट्स है उसके बाद वो उनका जो कंट्रोल है वो काफी पीछे चला जाता है साथ और बहुं साजी डिजीस जिसमें यह जो भी क्रॉनिक डिजीज हैं एज क सब्सक्राइब तो आप बहुत सारी बिमारियों से बच भी सकते हैं अच्छा अच्छा ओवरीटिंग का तालुक भी आपके डिप्रेशन और मूद स्विंग से अगर आप बहुत ज़्यदा खाते हैं और हर वकत खाते हैं आप ओवरवेट हो गया है तो आप देखें कि ऐस आप अगर आप बहुत सारी फैट अगर लेंगे खुराक के अंदर और अगर आप उसे लेके सो जाएंगे तो आपको आपको ड्रॉने खाब आते हैं तो यह इसका तालब यह बिलकुल 100% वह इसका रिलेशन है क्योंके डिफरेंट नर्व्स हूजरती हैं स्टमक के करते हैं उनको मूर स्विंग से लेके डिप्रेशन और डिफरेंट नफसाथी बिमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है अच्छा ओवरीटिंग कितनी क्रॉनिक हो सकती है क्योंकि हमने इसको बहुत लाइड लेते हैं अगर मेरा दिल खराब है या हमारा मूट खराब है ह सब्सक्राइब करने लग गया बिल्कुल इसमें बात करें दो एक्स्ट्रीम पर हम लेकर चलते हैं ट्रानिक जो हो सकता है फैटल जो सकता है कितना जादा है कि मेरा जो मेरा हमने जो अब्जर्व किया पेशिंस के अंदर मारे सुसाइटी के अंदर हम आम लोग के लिए री बन चुकी है जिसका आप रिजल्ट देखने तमाम के तमाम हॉस्पिल जाके देखें कि यह के दिनों में वह वहां एमेजिंस के अंदर उनका राश बढ़ जाता है गया स्टों टार्टिस के साथ पेशिंट आते हैं स्टमक पेन के साथ पेशिंट जाते हैं और डिफेंट विमारियों के साथ पेशिंट आना बढ़ जाते हैं तो ओवर इटिंग मैं तो समझता हूं कि इंडिविजुल से निकल के यह हमारी सुसाइटी की प्रॉब्लम की वजह से हमारे जो हमारे सुसाइटी के अंतर ब्लड प्रेशर डाप्टीस और डिफेंट स्टमक प्रॉब् देखें हम बड़ी शौक से खाते हैं चिकनाई वाली चीज़ें अगर एक बंदा अगर ना हमारी जो लाइस्टाइल होता है हम सारे दिन के अंदर अपने बच्चों के लिए काम करते हैं अपनी मुलक के लिए काम करते हैं लेकिन 24 आर्स के अंदर हम आदा केंटा से 45 मिट लिए नहीं निकाल और उसके उपर सोने पर सुहागा हम लोग क्या करते हैं कि हमें हैबिट्स हैं कि हम चुकनाई से बनी हुई चीज़ें ज्यादा खाते हैं उसका रिजल्ट का निकलता है लेकिन हमारे यह भी ट्रेंड है कि अगर कुछ चाहें कि यार मैने नहीं खाना तो हमारे कहा जाता है निन खाला खाला चाचा कुछ नहीं होंदा है यह एक दिन के लिए कुछ नहीं होगा है अगर हम खा रहे हैं उसके जल्दी से 2-3 मेडिसिन से पूरा हो जाएगा सर्फ मेडिकेशन हैं हमने एक अज्यूम किया हुआ है कि हम फुद आपने डॉक्टर भी है यार अगर दो चार मिठाई खालो साथ वह मैडिसिन खालो सब्स ठीक है ऐसा नहीं होता जिस चीज से डॉक्टर ने आपको मना किया हुआ है या जो चीज आपकी सहत के लिए खराब है जब वह आपके अंदर आएगी तो यकीन खराबी ही पैदा करेंगी और एक और चीज आप उपर से में खुराक जैदा खा रहे हैं साथ मैडिसन खा रहे हैं लिए कि मैडिसन का भी एफेक्ट आपकी बॉड़ी के उपर है आप आपने उपर डबल जुलम कर रहे हैं तो मेरा तो बड़ा यह कीन है कि ओवरीटिंग मारी स्वाटी में बहुत बड़ा मसला है अच्छा हमने ऑवरीटिंग के बाद की गोश्ट की बाद की जो पकाने के तरीका कार है वह भी बड़ा मेजरी कांट होता है कि हमारे हैं जिस हिसाब से खाना पकाया जाता है ओएल मसाल करें और तरी ऑर तरी डाल कार वो मजीद आपके लिए हम नुटसान होगा तरी के बगए अगर गोश्ट के ओपर इत्नी साइव साही टरी नहाँ तो में मज़ा ही नाया तो घर में इक काला है यह मज़द साथ एक है एक अगर वह बोश्ट दुनाना है तो उसके साथ काफी कोईलों के उपर जो हम गोष्ट को जलाते हैं वह बड़ा वोस्ट के लिए प्छो मसिवत बाधी जाती है आरबरी के वह टिर्श थिर्श अपनाए गोष्ट हैं च्रफय काने के वह भी हिरूस के लिए नुकसान दे हम उसे बनाते भी हैшल बाजी कि दृता है बार्बीक्यू दरेक्ट कोलों के उपर बन रहा होता है तो जब हम वह खाते हो जलावा गोष्ट खाते हैं तो इमाजन करें कि अंदर क्या सूर्तियाल हो सकती है इसलिए जब भी अगर आप देखें के जब आप डॉक्तर के पास जाएंगे तो दो थिन चीजे आपको मना करत माँबीक्यू करें प्रॉक्र में चाओ कि एक तो झहु में है जब भी कुण करते तो बहरें चिकन को या बीग को सिख और आप सीख दे ले चीज़ बहता है तो यह अगर आप बहुत तो बहुत देले गया तो पंढ़ाण अगर आप बहुत देरे के लिए कोईलों पर रखते हैं तो अगर उनका कहने का यही मतलब है अगर उनका पहले नरम कर लें तो आपको कम देर के लिए मेहनत भी करने को रहेंगी ठीक होगा जनाब कालिस्ट्रॉल के भी हम बात कर रहे थे कि इत के दिनों में अगर खुदा नखास था आपने ओवर इटिंग किया तो कालिस्ट्रॉल लेवल को आपने मेंटियन रखने के लिए अपनी डाइट को किस तरह से बेतर करना है यह जोहा हमें बताएंगी याने कि उनकी फैंपले के ही इंदर चलता हय है कि उनके कलिस्ट्रॉल लेवल भगेंगे कुछ लोगों के डाइटरी हाबिट्स की विजए से होता का side effect होने के वज़ा से भी cholesterol levels भरने का जो चांस है वो ज्यादा हो जादे तो सबसे important चीज जो यह है कि सबसे पहले आपको वज़ा पता चलजे कि आपका cholesterol level भड़ा क्यूं है तो फेर हम उसको manage कर सकते हैं यानि कि इसको normal ranges में ला सकते हैं अगर तो वो dietary habits की वज़ा से भड़ और जो oils हैं आपके जिसमें हमारे पास canola oil आजाता है, olive oil आजाता है, जिसको जितून का तेल केते हैं या जो सरसों का तेल है वो आपने देखा कि आपके जो room temperature और उस पे वो बिलकुल पानी के तरहां की होते हैं तो जब हम इन दोनों चीज़ें को जब लेते हैं यानिके गी को या किसी भी तेल को तो हमारी बॉड़ी में भी उसका असर बिलकुल वैसा ही होता है अगर आप घी लेंगे जो कि रूम टेंपरेचर पर जमा हुआ है तो वह आपकी बॉड़ी में जाकर आपकी जो वैसल आपकी जो खून की नालिया है उसमें जाकर वो जमने लग ज करेगा इसके लावा जब हम प्याट्स की बात करते हैं तो उसके लावा हम आते हैं fiber की उपर जो आकका यो आपकी अपसानी से मिल जाते हैं तो मेरी गुजारिश है उन सब लोगों से कि जिनके कलिस्ट्रॉल लेवल्स बहुत जादा हैं वो ताजा सबजियों का इस्तमाल, ताजा फलों का इस्तमाल अपने खुराक में जादा बढ़ा लें क्योंकि जितना वो फल और सबस्या नेंगे उससे क्या होगा कि आपकी बॉड़ी के अंतर जो कलिस्ट्रॉल जमावा है उसको वो निकाल के बाहर फैंकने में मदद करेगा इसके अलावा बहुत से लोग जिनके कलिस्ट्रॉल ज़यादा होते हैं वो अंडा नहीं घाते कि हम अंडा कुएंगे तो हमारे कलिस्ट्रॉल लिएट्ट बढ़ जाएंगे ऐसा बिलकुल भी नहीं है नई research के मताबिक नई तहकीकात के मताबिक ये बात सामने आई है कि अंडे की जर्दी के अंदर जो cholesterol है वो good cholesterol है उसका कोई रोल नहीं है आपके साथ hypertension create करने में या cholesterol levels को और बढ़ाने में तो लेहाज़ा आपको ये चाहिए कि आप अंडे का समाल भी रोज कर सकते हैं इसके लावा ताजा फर और सबस्दों का समाल अपने उखराक में शामिल करें घीज या सी चीज़ों से परहेस करें और टेल को अपने परमर ओयागेरें घी जशी चीज़ों से परहेस करें जादधा जादा सबस्जा क्हाएं, फल खाएं तभी आप चीजे बालंस कर सेकें ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हासिर होंगे मजीदी मेवानों से मिलवाएंगे, आप देखते रहें जाग लहौर